नमस्ते अस्ट्रेलिया नमस्ते अस्ट्रेलिया के प्रदान मंत्री और मेरे प्रियम मित्र, His Excellency, Halbanesee, नमस्ते अस्ट्रेलिया के पुर्वा प्रदान मंत्री, His Excellency, Scott Morrison, New South Wales के प्रेमियर, Chris Minns, Foreign Minister, Penny Wong, Communication Minister, Michelle Rowland, Energy Minister, Chris Bowen, Leader of Opposition, Peter Dutton, Assistant Foreign Minister, Tim Watts, New South Wales के उपस्तित, मंत्री मंदल के सभी आदर्णिय सदस्या, पैरा माटा से साउसद सदस्या, Dr. Andrew Charlton, यहां उपस्तित, आस्ट्रेलिया के सभी साउसद सदस्या, मेयर, डिप्टी मेयर, काउंसिलर्ज, और ऑस्ट्रेलिया में रह रहे प्रवासी भारतियर, जो आज इतनी विशाल संग्या में उपस्तित हुए हैं, आप सबको मेरा नमस्कार, १११११। First of all, I acknowledge the traditional custodians of the land that we are meeting here on today. I pay my respect to the elders, past, present and emerging. I also celebrate all First Nations people who may be with us today. Friends, when I was in 2014, I had one question from you. The fact was that you have to be prepared for some first-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate-rate. तो लिजिए यहां सिड्डी में, इस एना में, मैं फिर हाजिर हूँ. और मैं अकेला नहीं आया हूँ. प्रदान मंत्री अल्वेनिजी भी मेरे साथ आये हैं. मिस्टर प्राइमिनिस्टर, अपने बहुत व्यस्तकार कम में से, हम सभी के लिए आपने समय निकाला है. ये हम भारतियों के प्रती आपके इस नेह को दरसाता है. आपने जो अभी कहा, वो दिखाता है कि आस्ट्रेलिया के मन में भारत के पती कितना प्रेम है. इसी वर्स मुझे प्रधान मंत्री जी का भारत की धर्ती पर अम्दाबाद में स्वागत करने का आउसर मिला था. आज उन्होंने हाँ लीटल इंडिया के फाउंडेशन स्टोर को अन्विल करने में मेरा साथ दिया है. मैं उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ. थेंक्यो मा फ्रेंड एंथनी. ये लीटल इंडिया अस्ट्रेलिया के विकास में भारतिय समुदाई के योगदान का भी एक रेकनिशन है. मैं न्यू साउथ वेल्च के प्रिमियर, पैरामाटा शहर के मेर, डेपुटी मेर और काउंसिलर्स को इस विशेश सन्मान के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ. साथ्यों मुझे खुछी है कि न्यू साउथ वेल्च में प्रवासी भारतिय समुदाई से कई लोग सार्वजनिक जीवन में सक्रिय भागिदारी कर रहे हैं. अपनी पहचान बना रहे हैं. वर्तमान न्यू साउथ वेल्च की सरकार में डेपुटी प्रीमियर प्रूकार ट्रेजरर डेनियल मुखी बड़ा कंट्रिबिशन कर रहे हैं. और कल ही, कल ही बाई समीर पांडे पैरा माटा के लॉड मेर चुने गए हैं. मैं सब का अभिनन्दन करता हूँ, बहुत बहुत बधाई देता हूँ. साथियों, आज जब पैरा माटा में ये सब हो रहा है, तभी ये जानकारी भी आई है, कि पस्चीमी आउस्ट्रेलिया के पर्थ शहर में भारती असैनीक नईयन सीज सैलानी के नाम पर सैलानी एवेन्यू बनाया गया है. उन्होंने पहले विश्व युद्ध में आउस्ट्रेलिया की फोच के लिए लड़ते हुए बीरगती प्राप्त की थी. इस सम्मान के लिए मैं पस्चीमी आउस्ट्रेलिया के नेत्रुत्व का आदर पुर्वक अभिनन्दन करता हूँ. सात्यों एक समय था जब कहा जाता था कि भारत आउस्ट्रेलिया के समंदों को थ्री सीट डिफाइन करते हैं. कि ऐसा पहले कहा जाता हूँ कि कौन से थ्री सी हैं कॉमन वेल्थ, क्रिकेट और करी. इसके बाद कहा गया कि भारत आउस्ट्रेलिया के समंद थ्री डी पराधारी थै. देमोक्रेसी, दाइस्फोरा और दोस्ती. कुछ लोगों ने ये भी कहा कि भारत आउस्ट्रेलिया के समंद थ्री डी पराधारी थै. एनरजी, एकोनामी और एजुकेशन. आइने कभी सी, कभी डी, कभी ई. अलग-अलग कालगंड में ये बात संभवतह सही भी रही है. लेकिन भारत और आउस्ट्रेलिया के एक्तियासिक समंदों का विस्तार इससे कहीं ज़्यादा बड़ा है. और जानते हैं, इन सारे समंदों का सबसे बड़ा आधार क्या है? जानते हैं? जी नहीं. सबसे बड़ा आधार है, मिच्यल ट्रस्ट और मिच्यल रिस्पेक्ट. इन मिच्यल ट्रस्ट और मिच्यल रिस्पेक्ट. सिरफ भारत अस्ट्रेलिया के डिप्लोमेटिक दिस्तों से विक्षित नहीं हुआ है. इसकी असली वज़ा है, इसकी असली ताकत है, आप अस्ट्रेलिया में रहने वाले हरे एक भारतियर. आप उसके असली ताकत है, इसकी असली वज़ा है, आस्ट्रेलिया के धाई करोर से जादा सिटिजन्स.